Welcome to study channel, मेरा नाम है Mohammad Qaiser. UP TGT PGT की तैयारी करने वाले सभी छात्रों के लिए ज़रूरी सूचना है, आप इस भर्ती को लेकर या किसी एक भर्ती को लेकर बिल्कुल भी ना बैठे रहें। जहां पर ऑप्शन मिले, जहां पर मौका मिले, आप आवेदन करें और जमकर तैयारी करके परीक्षा दें। इस समय दोस्तों एकलव्य मॉडल रेसिडेंशियल स्कूल यानी कि EMRS की तरफ से TGT के लिए आवेदन मांगे गए हैं। काफ़ी अच्छे खासे पद हैं, तो आप लोग इस वीडियो को लास्ट तक देखिए और यहाँ पर आप आवेदन कर दीजिए। और TGT के साथ PGT के लिए भी आवेदन कुछ समय पहले मांगे गए थे और अभी उसकी लास्ट डेट बची हुई है, तो आप TGT के लिए भी फॉर्म भर सकते हैं। तो TGT और PGT दोनों छात्रों के लिए यहाँ पर ऑप्शन है। पहले बात करते हैं TGT वाले विज्ञापन की जो अभी हाल ही में जारी हुआ है। और यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं आवेदन शुरू हो गया है। लास्ट डेट है 18 अगस्त। फॉर्म भरने की फ़ी थोड़ी ज़्यादा है, पंद्रह सौ रुपये है TGT के लिए। और इस विज्ञापन में TGT के साथ हॉस्टल वार्डन की भी भर्ती है, एक हज़ार रुपये यहाँ पर फॉर्म भरने की फ़ी है। तो ये चीज़ आप देख सकते हैं। बाकी मैं आपको दिखाऊं कि किन किन पदों पर वैकेंसी है, किन किन विषयों के लिए। तो TGT के यहाँ पर पाँच हज़ार से अधिक पद हैं, पाँच हज़ार छः सौ साठ। हॉस्टल वार्डन मेल के लिए है तीन सौ पैंतीस, हॉस्टल वार्डन फीमेल के लिए है तीन सौ चौंतीस। टोटल छः हज़ार तीन सौ चालीस पद हैं। और जो दूसरा वाला विज्ञापन है PGT का, उसमें चार हज़ार के लगभग विज्ञापन है। तो टोटल हो गए दस हज़ार पद। बजट के दौरान सरकार द्वारा ये कहा गया था कि हम EMRS में अड़तीस हज़ार के लगभग पदों पर भर्ती करेंगे, तो वो अड़तीस हज़ार एक साथ नहीं भरे जा रहे हैं। इस तरह से छोटे छोटे विज्ञापन आएंगे और उनको भरा जाएगा। हालांकि ये भी कोई छोटा विज्ञापन नहीं है, पाँच हज़ार से अधिक TGT के पद काफ़ी अच्छे खासे माने जाते हैं। देखते हैं पदों की संख्या यहाँ पर विषयवार। तो जो मेन सब्जेक्ट हैं यहाँ पर हिंदी है छः सौ छः पद हैं, इंग्लिश छः सौ इकहत्तर, मैथ छः सौ छियासी, सोशल स्टडीज़ छः सौ सत्तर और साइंस छः सौ अठहत्तर। तो ये हैं TGT के सब्जेक्ट। कैटेगरी वाइज भी आप सीटों की संख्या देख सकते हैं और आप किसी भी स्टेट के हों आप यहाँ पर फॉर्म भर सकते हैं। EMRS के लिए ऐसी कोई भी अनिवार्यता नहीं है कि आप किसी स्टेट स्पेसिफिक होने चाहिए। इनके जो स्कूल हैं वो अलग अलग राज्यों में हैं और आपको वहीं पर ज्वाइनिंग मिलेगी। बिल्कुल ये सरकारी नौकरी है, KVS NVS की तरह ये भी रेसिडेंशियल स्कूल हैं, तो इसको लेकर आपको टेंशन नहीं लेना है। इसी के साथ दोस्तों कुछ और सब्जेक्ट की भी वैकेंसी है, जैसे कि आप देख सकते हैं बंगाली, गुजराती, कन्नड़, मलयालम, मैनपुरी, टोटल मिलाकर यहाँ पर छः सौ बावन पद ये हैं। आपको ये नोटिफिकेशन हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, आराम से पढ़ लीजिएगा। टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लें, डिस्क्रिप्शन बॉक्स और पिन कमेंट में लिंक दिया गया है। और इसके अलावा TGT के और भी कुछ पद हैं, म्यूजिक है 320 पद, आर्ट 342, पेट मेल 321, पेट फीमेल 345। तो इस प्रकार से काफ़ी अच्छे खासे पद हैं। लाइब्रेरियन के भी तीन सौ उनहत्तर पद हैं, सोलह सौ संतानवे यहाँ पर हो गए। तो पाँच हज़ार छः सौ जो समथिंग पद थे वो टोटल अब यहाँ से फाइनल हुए।
और हॉस्टल वार्डन के बारे में मैंने आपको बताया ही, तो ये यहाँ पर उसकी जानकारी है। तो इस तरीके से आपको मौका मिल रहा है, तो आप फॉर्म भरिए। सैलरी काफ़ी अच्छी खासी है, आप यहाँ से देख सकते हैं। और बात करते हैं दोस्तों EXAM पैटर्न की, तो पहले मोड ऑफ एग्जामिनेशन बताया गया है कि O M R based offline exam होगा, ठीक है, तो इसको लेकर टेंशन नहीं है। EXAM का जो मीडियम है हिंदी इंग्लिश में होगा और लैंग्वेज वाले पेपर आपको पता ही है कि लैंग्वेज में होते हैं। EXAM का पैटर्न हम लोग समझते हैं, तो यहाँ पर टोटल छः पार्ट में आपका पेपर देखने को मिलेगा और one two three four part जो है ये सभी सब्जेक्ट के लिए सेम रहेगा। तो दस क्वेश्चन आएंगे, ये आपका जनरल अवेयरनेस दस क्वेश्चन, रीजनिंग एबिलिटी दस question, knowledge of ICT दस क्वेश्चन, टीचिंग एप्टीट्यूड दस क्वेश्चन, एक क्वेश्चन एक नंबर का है, ठीक है। तो ये सबके लिए सेम रहेगा। चेंज जो होगा वो पार्ट फाइव में होगा। यहाँ पर सब्जेक्ट स्पेसिफिक पैंसठ क्वेश्चन, फिर आपका एक्सपेरिमेंटल एक्टिविटी दस क्वेश्चन और सी ओ डी मिलाकर पाँच नंबर। तो इस प्रकार से ये पार्ट फाइव तक हो गया। यही आपका मेन पेपर है, इसी से कट ऑफ बनेगा वन टू फाइव वाले में। जो छठा पार्ट है ये तीस नंबरों का होगा, तीस क्वेश्चन आएंगे तीस नंबर के लिए। इसमें आपको चालीस परसेंट यानी तीस में बारह नंबर लाना होगा। अब इस तीस नंबर में क्या क्या पूछा जाएगा, तो हिंदी, इंग्लिश और एक रीजनल लैंग्वेज, तीनों से दस दस क्वेश्चन आएंगे। तो इसमें आपको बारह नंबर ला देना है और यदि आप इसमें बारह नंबर लाएंगे तभी जाकर आपका ये जो मेन पेपर है एक सौ बीस नंबर वाला वो चेक किया जाएगा, ठीक है। इतनी चीज़ आप बिल्कुल समझ लीजिए। और जो रीजनल लैंग्वेज हैं उसके बारे में यहाँ पर डिटेल्स हैं। इसमें आपका बंगाली, डोगरी, इंग्लिश, गारो, गुजराती, हिंदी, उर्दू वगैरह है, तो यहाँ पर सारे रीजनल लैंग्वेज दिए गए हैं। और आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर हॉस्टल वार्डन का EXAM पैटर्न है, तो इसको भी आप देख लीजिए। यदि आप इंटरेस्टेड हैं तो आप यहाँ पर भी आवेदन कर सकते हैं। नेगेटिव मार्किंग यहाँ पर है दोस्तों ज़ीरो पॉइंट टू फाइव यानी कि वन फोर्थ नेगेटिव मार्किंग भी है। और EXAM का जो सेंटर्स होगा वो कहाँ कहाँ बनेगा उसके बारे में भी जानकारी है। एलिजिबिलिटी क्या है वो भी यहाँ पर है। एलिजिबिलिटी हम लोग पहले देख लेते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों TGT इंग्लिश, हिंदी और जो थर्ड लैंग्वेज था मैथ, साइंस, सबके लिए एलिजिबिलिटी बताई गई है। अपर एज लिमिट पैंतीस साल है, एज में रिलैक्सेशन मिलेगा। जो रिजर्व कैंडिडेट होंगे आराम से यहाँ पर आप एलिजिबल हो जाएंगे। अभी मैं दिखा दूंगा कि कितना रिलैक्सेशन मिलेगा। एलिजिबिलिटी देख लेते हैं सबसे पहले। तो संबंधित विषय में आपका स्नातक होना चाहिए, जिस सब्जेक्ट से आपने ग्रेजुएशन किया हुआ है उसी से आप आवेदन कर सकते हैं। और बीएड पास हो और सी टेट यहाँ पर अनिवार्य है TGT के लिए। तो TGT है तो सी टेट का पेपर टू, हालांकि ये अनिवार्यता UP TGT में नहीं होती है लेकिन यहाँ पर है। तो बहुत सारे छात्र ऑलरेडी सी टेट पास होंगे तो आप यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं।
एक एक विषय की बात करें तो TGT हिंदी के लिए एलिजिबिलिटी ये है कि आपके ग्रेजुएशन के तीनों साल में हिंदी होना चाहिए। यहाँ पर आपको ध्यान रखना पड़ेगा, तीनों साल इसमें मांगता है। TGT इंग्लिश के लिए आपका ग्रेजुएशन में इंग्लिश तीनों साल होना चाहिए। ऐसे ही देख लीजिएगा मैथ्स के लिए क्या क्या चीज़ें हैं, साइंस के लिए क्या है, सब कुछ इसमें दिया गया है। और जो इंटीग्रेटेड कोर्स वाले होते हैं वो भी एलिजिबल रहेंगे, कोई समस्या नहीं आएगी। ये अब आप समझ गए होंगे। और म्यूज़िक वगैरह की एलिजिबिलिटी, लाइब्रेरियन की एलिजिबिलिटी सब कुछ इसमें दिया गया है। एज का रिलैक्सेशन देख लीजिए, काफ़ी अच्छा खासा एज में रिलैक्सेशन मिलता है, ठीक है। और सेंटर्स की मैं बात कर रहा था कहाँ कहाँ सेंटर बनेगा, तो वो भी आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन में देखने को मिलेगा। देख लीजिए यहाँ पर स्टेट वाइज बताया गया कि किस स्टेट में कहाँ पर सेंटर बनेगा, तो हर स्टेट इसमें लगभग आपको देखने को मिल जाएगा। उत्तर प्रदेश में जो सेंटर बनेगा वो लखनऊ में बनेगा, तो आपको यहाँ पर जाकर पेपर देना होगा। और एक एक सब्जेक्ट का जो सिलेबस है वो भी मैंने अपने टेलीग्राम पर शेयर कर दिया है। साथ ही साथ ये जो जी एस जी के वाले टॉपिक हैं उसका भी सिलेबस आपको मिल जाएगा। ये है वो सिलेबस वाला पीडीएफ, देख लीजिए पूरा डिटेल में इसमें सिलेबस है, सब्जेक्ट वाइज भी है, सब कुछ इसी में है। बात कर लेते हैं PGT वाले नोटिफिकेशन की। ये कुछ समय पहले जारी हुआ था, लेकिन अभी लास्ट डेट बचा हुआ है, तो इसके बारे में भी मैं आपको बता दूं ताकि यदि आप इंटरेस्टेड हैं, एलिजिबल हैं, तो यहाँ पर भी आवेदन कर सकते हैं। देख लीजिए 31 जुलाई तक यहाँ पर फॉर्म भरे जाएंगे। PGT का यहाँ पर पद है, पंद्रह सौ रुपये फॉर्म भरने की फ़ी है। प्रिंसिपल के लिए भी आवेदन मांगे गए हैं, दो हज़ार रुपये फॉर्म की फ़ी है। नॉन टीचिंग स्टाफ एक हज़ार रुपये है, ठीक है। और यहाँ पर देख लेते हैं PGT में कौन कौन से विषय हैं, टोटल कितनी वैकेंसी है। तो आप यहाँ पर देख पाएंगे एक एक विषय की रिक्तियाँ कितनी हैं और प्रिंसिपल के बारे में है। फिर PGT, PGT में English, Hindi, maths, chemistry, physics, bio, history, geography, commerce, economics, computer science, दो हज़ार छियासी पद यहाँ पर हैं। और आगे बढ़ते हैं तो PGT में भी थर्ड लैंग्वेज वाला ऑप्शन है, यहाँ पर भी छः विषय हैं, इसके लिए भी आवेदन कर सकते हैं आप यदि आप एलिजिबल हैं तो। और कुछ अन्य भी इसमें पद हैं, यहाँ पर रही सैलरी और EXAM पैटर्न वगैरह सब कुछ आपको देखने को मिल जाएगा। और PGT की एलिजिबिलिटी की बात करें तो अपर एज लिमिट यहाँ पर 40 साल है। संबंधित विषय में आपका मास्टर्स होना चाहिए और इसके साथ साथ आपका बीएड होना चाहिए। बीएड बिल्कुल अनिवार्य है। सीटेट की आवश्यकता यहाँ पर नहीं पड़ती है। चार साल का जो इंटीग्रेटेड कोर्स होता है उसके लिए बीएड की ज़रूरत नहीं होगी। बाकी आप डिटेल्स एक बार देख लीजिएगा खुद अपने अकॉर्डिंग। तो ये रही दोस्तों आज की वीडियो में कुछ महत्वपूर्ण अपडेट। कोई डाउट हो आपके EMRS भर्ती संबंधित तो आप हमसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। आपके सभी सवालों का जवाब 100% कल दिया जाएगा एक डिटेल वीडियो बनाकर। तो आप जल्दी से अपने क्वेरीज को लिख दीजिए। वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर कर दें। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लीजिए ताकि आपको सारी जानकारियाँ मिलती रहें। Thanks for watching.